नमस्कार, स्वागत है आपका MP Tak पर। मैं हूं रवीश पाल सिंह। क्या नूरी खान का गुस्सा उनके लिए फायदेमंद साबित हुआ? यह सवाल इसलिए उठ रहे हैं क्योंकि हाल ही में नूरी खान ने कांग्रेस के सभी पदों से इस्तीफा देकर सबको हैरान कर दिया था। कांग्रेस में अफरा तफरी मच गई थी। यह आलम हो गया था कि खुद प्रदेश अध्यक्ष कमलनाथ को नूरी खान से बात करनी पड़ी थी, जिसके बाद उन्होंने अपना इस्तीफा वापस ले लिया था। अब नूरी खान को बड़ी अहम जिम्मेदारी दे दी गई है। नूरी खान को महिला कांग्रेस का उपाध्यक्ष बनाया गया है और उन्हें जिम्मेदारी दी गई है कि वो मालवा निमाड़ में महिला कांग्रेस को और मजबूती प्रदान करें। इसके बाद नूरी खान ने बाकायदा ट्वीट कर प्रदेश अध्यक्ष कमलनाथ का और कांग्रेस का शुक्रिया अदा किया और इसके साथ ही उन्होंने लिखा है कि जो नई जिम्मेदारी उन्हें दी गई है उसका वो पूरी ईमानदारी से पालन करेंगी और कांग्रेस की मजबूती के लिए काम करती रहेंगी। ये जो ट्वीट आप देख रहे हैं नूरी खान ने नई जिम्मेदारी मिलने के बाद किया है। आपको बता दें कि हाल ही में नूरी खान ने कांग्रेस से इस्तीफा दिया था और यह कहा था कि अल्पसंख्यक होने की वजह से कांग्रेस पार्टी के भीतर उनसे भेदभाव किया जा रहा है। महत्वपूर्ण पदों से उन्हें इसलिए दूर रखा जा रहा है क्योंकि वो अल्पसंख्यक वर्ग से आती हैं। नूरी खान ने यह भी आरोप लगाया था कि अगर उन्होंने पूर्व में जो टिकट मांगा था कांग्रेस की तरफ से या फिर अगर अब वो टिकट की मांग कर रही हैं तो उन्हें बार-बार यह कहा जाता है कि वो अल्पसंख्यक बहुल इलाके से ही चुनाव लड़ने की कोशिश करें और वहीं पर अपना ध्यान केंद्रित रखें। जबकि नूरी खान का नूरी खान का यह आरोप था कि वो पूरी तरीके से धर्मनिरपेक्ष हैं और हिंदू हो या मुस्लिम, दोनों ही वर्गों में उनकी अच्छी पैठ है, उन्हें मानते हैं। इस पूरे विवाद के बीच में ही नूरी खान का एक वीडियो भी वायरल हुआ था। वीडियो हालांकि पुराना था, लेकिन उसकी टाइमिंग ऐसी थी कि नूरी खान का इस्तीफा देकर के उसे वापस लेना और उसके बाद तांडव नृत्य करते हुए उनका वीडियो वायरल होना। इस बीच अब नूरी खान को प्रदेश महिला कांग्रेस का उपाध्यक्ष बनाकर कम से कम ये जताने की कोशिश की गई है कि नूरी खान का गुस्सा जो था उसे दूर कर दिया गया है। देखना यह है कि 2023 विधानसभा चुनाव में नूरी खान क्या सिर्फ उपाध्यक्ष पद से ही संतुष्ट रहती हैं या फिर विधानसभा चुनावों के लिए वो टिकट की मांग भी करती हैं।